हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है उत्कर्ष के यूट्यूब ऑनलाइन स्कूल में। स्टूडेंट्स, मैं पवन पारिक आप सभी को आज के इस वीडियो में बताऊंगा कि आपकी कक्षा 9 विषय गणित में क्या कोर्स में बदलाव आया है। जैसा कि आपको मालूम होगा कि आपके कोर्स में जो है रिडक्शन हो चुका है, कुछ टॉपिक्स को हटा दिया गया है, यहां तक कि कुछ अध्यायों को भी हटा दिया गया है। तो आज के इस वीडियो को आप पूरा जरूर देखें ताकि आपको पता चल जाए कि वार्षिक परीक्षा के लिए आपको किन अध्यायों को पढ़ना है, किन टॉपिक्स को पढ़ना है। और आपको मैं ये भी बताऊंगा कि नेक्स्ट ईयर बोर्ड एग्जाम जब आप दोगे कक्षा 10वीं में, तो 10वीं में पढ़ाई के लिए आपको किन टॉपिक्स को जरूर पढ़ना है और डिलीट भी हो गए हैं वो, तो उनके बारे में भी इस वीडियो में मैं आपको जानकारी दूंगा। तो स्टूडेंट, हम प्रारंभ करते हैं कि आपके कोर्स में क्या बदलाव आया है। तो स्टूडेंट सभी तैयार रहना और अच्छे से नोट भी करते रहना। परीक्षा 2021 जो होगी आपकी वार्षिक परीक्षा के लिए, उसके लिए संशोधित पाठ्यक्रम। तो पहले बात करते हैं आपका पहला चैप्टर जो है संख्या पद्धति। संख्या पद्धति में से हटाया गया शीर्षक, किन किन टॉपिक्स को हटा दिया गया स्टूडेंट। तो संख्या रेखा जो होती है उस पर वास्तविक संख्याओं का निरूपण, जो वास्तविक संख्याओं को हम दर्शाते हैं उनको हटा दिया गया है। आ गई बात समझ में? संख्या रेखा पर वास्तविक संख्याओं को हट, निरूपण हटा दिया गया है, जो कि आपको मिलेगा विद्यार्थियों एक्सरसाइज 1.2 में। जो प्रश्नावली 1.2 है आपकी, वहां पर इन टॉपिक्स का जिक्र है। तो अब आपको प्रश्नावली 1.2 नहीं पढ़नी है। उसके अलावा उत्तरोत्तर आवर्धन के कारण द्वारा शांत एवं अनवसानी आवर्ती दशमलव संख्या का निरूपण। विद्यार्थियों उत्तरोत्तर आवर्धन के द्वारा जो हम संख्याओं का निरूपण करते हैं, इस टॉपिक को भी हटा दिया गया है। और ये आपको मिलेगा विद्यार्थियों प्रश्नावली 1.4 में। जो 1.4 में आपको ये टॉपिक पढ़ना था, अब आपको नहीं पढ़ना है, कोर्स से हट चुका है। उसके अलावा विद्यार्थियों प्रत्येक बिंदु संख्या रेखा पर एक अद्वितीय वास्तविक संख्या को प्रदर्शित करता है। ये जो कॉन्सेप्ट था कि वास्तविक संख्या होती है उसको कौन निरूपित करता है, संख्या रेखा का प्रत्येक अद्वितीय बिंदु। इस टॉपिक से संबंधित जो भी प्रश्न है, कॉन्सेप्ट है, उनको हटा दिया गया है। उसके अलावा एनवी घात मूल, उसकी जो परिभाषा थी विद्यार्थियों एनवी घात मूल की, उसे भी हटा दिया गया है। इस टॉपिक को भी आपको नहीं पढ़ना है। तो संख्या पद्धति पहले पार्ट में इन टॉपिक्स को पढ़ते वक्त ध्यान रखें कि पढ़ना ही नहीं है। आ गई बात समझे, ये टॉपिक्स कवर नहीं करने हैं। लेकिन इसकी थोड़ी बहुत जानकारी आपके लिए जरूरी थी, तो हमारे उत्कर्ष ऐप में इसके बारे में बताया गया है, तो आप जरूर इसको समझे।
आगे बढ़ते हैं अगले अध्याय में। अगला अध्याय है बहुपद। अब बहुपद में आपको क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है, तो स्टूडेंट मैं आपको एक चीज और भी बता देता हूं, जो संख्या पद्धति है इसमें जो चित्रों से संबंधित प्रश्न है उनको हटा दिया गया है। जहां जहां आपको लगे कि चित्र बनाना है, जैसे 1.2, 1.4, उसके अलावा प्रश्नावली जो 1.5 है विद्यार्थियों, 1.5 में जो प्रश्न है विद्यार्थियों 1.5 का क्वेश्चन 4 है, उसे भी हटा दिया गया है क्योंकि वहां भी चित्र को बनाना पड़ता है। अब बात कर रहे थे बहुपद में। बहुपद जो अध्याय संख्या 2 है उसमें से इन टॉपिक्स को हटा दिया गया है। शेषफल प्रमेय, शेषफल प्रमेय के जो भी उदाहरण हैं उनसे संबंधित सभी प्रश्न, गुणनखंड प्रमेय का कथन और उनसे संबंधित प्रश्नों को, और ये जो बीज सर्वसमीकाएं हैं इनके संबंधित जो भी प्रश्न हैं आपके, इन टॉपिक्स को हटा दिया गया है। आ गई बात समझे। अब देखिए एक्सरसाइज से बात करें तो एक्सरसाइज 2.3 प्रश्नावली 2.3 जो है वो आपके शेषफल प्रमेय से संबंधित है, तो अब आपको नहीं पढ़नी है, अब आपके कोर्स में नहीं रही। इसी तरह ये जो बीज सर्वसमीका है, ये प्रश्नावली 2.5 जो है जिनमें सभी बीज सर्वसमीकाओं के बारे में प्रश्न पूछे गए हैं, इनमें से इन तीनों सर्वसमीकाओं के जो प्रश्न है वो मैं आपके लिए नंबर लिख देता हूं। क्वेश्चन 1, क्वेश्चन 2, क्वेश्चन 4, ये प्रश्न नंबर जो मैं लिख रहा हूं वो इन सर्वसमीकाओं से संबंधित है। उसके बाद क्वेश्चन 11, क्वेश्चन 12 और 14 और 15, ये जो क्वेश्चन है विद्यार्थियों 1 2 4 5 11 12 14 नहीं सॉरी 13 और 14, क्वेश्चन नंबर 13 और क्वेश्चन 14, ठीक है। तो ये जो प्रश्न नंबर मैंने आपको लिखे हैं ये प्रश्नावली 2.5 में मिलेंगे और ये इन सर्वसमीकाओं से संबंधित है, अब आपको इन्हें नहीं करना है। आ गई बात समझ में। ये चीज आपको मैंने बता दी है क्या क्या पढ़ना है। प्रश्नावली 2.3 को नहीं पढ़ना है और 2.5 में इन प्रश्नों को सरल नहीं करना है क्योंकि ये इन सर्वसमीकाओं से संबंधित है। अब बात करते हैं चैप्टर तीन। चैप्टर तीन जो है निर्देशांक ज्यामिति, तो इस अध्याय में कुछ नहीं हटाया गया है, ये चैप्टर जो है यथावत है, बरकरार है अभी भी, तो इसमें कोई बदलाव नहीं है। इसे पूरा अच्छे से आपको समझना है। वीडियो को लाइक जरूर करें और शेयर भी करना है, शेयर करना ना भूले स्टूडेंट्स, ठीक है। अगला चैप्टर है दो चरों वाले रेखिक समीकरण। दो चर नजर आते हैं, एक्स वाई या कोई भी दो चर, उनके रेखिक समीकरण जिनमें चरों की घात एक हो। देखिए इनमें जो विद्यार्थियों अनुपात एवं समानुपात पर जो उदाहरण समस्याएं हैं वो, और उनके अलावा उनका आलेख, आलेख यानी होता है, अंग बात करें हम आलेख मतलब होता है ग्राफ। तो विद्यार्थियों मैं ये बता देता हूं आपको जो चैप्टर चार में जो ग्राफ आते हैं वो ग्राफ अब आपके नहीं है, ग्राफ को आपके कोर्स से हटा दिया गया है। वार्षिक परीक्षा में ग्राफ से संबंधित प्रश्न नहीं पूछे जाएंगे और ग्राफ के प्रश्न ज्यादातर आपको मिलेंगे विद्यार्थियों प्रश्नावली जो है प्रश्नावली या एक्सरसाइज लिख देते हैं, एक्सरसाइज 4.3 और 4.4। ये जो प्रश्नावली है अब आपको नहीं पढ़नी है। क्यों? क्योंकि इन दोनों प्रश्नावलियों में इनसे संबंधित प्रश्न है और ये टॉपिक्स हट गए तो ये प्रश्नावलियों का भी अब वजूद नहीं रहा, अब आपको नहीं पढ़नी है। ठीक है स्टूडेंट्स, आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं चैप्टर 5 की। स्टूडेंट चैप्टर 5 है यूक्लिड की ज्यामिति की ज्यामिति का परिचय। तो स्टूडेंट मैं आपको बता देता हूं यूक्लिड की ज्यामिति के परिचय, ये पूरा संपूर्ण अध्याय जो है, पूरा के पूरा पार्ट जो है कोर्स से हटा दिया गया है, अब इसे आपको नहीं पढ़ना है। आ गई बात हमने, चैप्टर 5 को अब आपको अलविदा कह देना है, इसे नहीं पढ़ना है। अब बात करते हैं चैप्टर 6 की। चैप्टर 6 है रेखाएं और कोण। इन रेखाएं और कोण में क्या टॉपिक हटाया गया है तो मैं बता देता हूं आपको। समांतर रेखाएं, जो तीन समांतर रेखाओं से संबंधित प्रश्न होते हैं इस तरह के, मान लीजिए तीन समांतर रेखाएं हैं, इनसे संबंधित जो भी प्रश्न होते हैं वो आपके हटा दिए गए हैं। आ गई बात सुनिए, तीन समांतर रेखाओं से संबंधित जो भी प्रश्न हैं हट गए हैं। और ऐसा एकाध प्रश्न ही मिलता है प्रश्नावली, जैसे आपको मैं बता देता हूं 6.2 है, उसमें प्रश्न संख्या 2, प्रश्न संख्या 2 इसी समस्या पर आधारित है, तीन समांतर रेखाओं से संबंधित प्रश्न है, इसलिए उसे नहीं पढ़ना है। और भी कहीं आपको उदाहरण में या कोई और भी प्रश्न नजर आए जिसमें तीन समांतर रेखाएं गुजर रही है, उससे प्रश्न को नहीं देखना है, नहीं पूछा जाएगा। उसके बाद करते हैं बात अध्याय 7 की। अध्याय 7 क्या है? त्रिभुज, ट्रायंगल। तो त्रिभुज में क्या बात करनी है, देखिए एक तो है विद्यार्थियों क्या क्या टॉपिक हट गए हैं, कोण भुजा कोण, यानी ए एस ए सर्वांग समता, कोण दो कोणों के बीच एक भुजा हो वो सर्वांग समता टॉपिक हट गया है। पर आपको थोड़ा सा इसको समझना जरूरी है क्योंकि ये 10वीं कक्षा के लिए थोड़ा ही महत्वपूर्ण बन जाता है, थोड़ा आइडिया जरूर ले ले इसका, लेकिन टॉपिक हट चुका है। उसके अलावा आर एच एस नियम बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है 10th class के लिए, लेकिन अब आपके 9th में से हट चुका है, तो बस थोड़ा सा जानकारी जरूर लेवे, लेकिन आपके 9th class में वार्षिक पेपर में इस टॉपिक से संबंधित प्रश्न नहीं पूछे जाएंगे। तो विद्यार्थियों इन दोनों से संबंधित हम बात करें, प्रश्नावली जो होती है आपके प्रश्नावली 7.4, 7.4 जो एक्सरसाइज है विद्यार्थियों ये आपके अब नहीं रही, ये आपके कोर्स से हट चुकी है। आ गई बात समझे? तो केवल दो नियम, एक तो विद्यार्थियों भुजा भुजा सर्वांग समता जो होती है एस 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 और होती है एस ए एस, ये दो आपके कोर्स में है, ये अभी तक नहीं हटी है। लेकिन ये दो जो नियम है ए एस ए और आर एच एस अब हट चुके हैं, इनसे संबंधित जो भी प्रश्न हो उन्हें आपको नहीं पढ़ना है। अब बात करते हैं चैप्टर 8 की। चैप्टर 8 है हमारा चतुर्भुज। क्या नाम है विद्यार्थियों? चतुर्भुज।
तो इनमें से एक तो मध्य बिंदु प्रमेय को हटा दिया गया है। मध्य बिंदु प्रमेय थोड़ी महत्वपूर्ण है दसवीं कक्षा के लिए, थोड़ा सा आप जरूर इसके बारे में जानकारी ले, समय मिले तो आपको। उसके बाद चतुर्भुज के समांतर चतुर्भुज होने के लिए अन्य प्रतिबंध, तो आपको कोई चतुर्भुज दिया है और इसे साबित करना है समांतर चतुर्भुज, उससे संबंधित टॉपिक, उससे संबंधित प्रश्न हटा दिए गए हैं। और ये जो टॉपिक और ये दोनों टॉपिक बात करें तो ये प्रश्नावली जो है आपकी 8.2, प्रश्नावली 8.2 जो है वो आपके हट चुकी है। ये जो दोनों टॉपिक 8.2 में आपको दर्शन देंगे तो ये दोनों टॉपिक अब हट चुके हैं। ठीक है स्टूडेंट, आगे बात करते हैं चैप्टर 9 के बारे में क्या जानकारी है। चैप्टर 9 जो है हमारा समांतर चतुर्भुजों और त्रिभुजों के क्षेत्रफल, ये पूरा टॉपिक पूरा के पूरा अध्याय कोर्स में नहीं रहा, इसका वजूद अब खत्म हो गया है, अब आपको इसे नहीं पढ़ना है। आ गई बात समझ में, इसे हम अब नहीं पढ़ेंगे क्योंकि हमारे कोर्स का हिस्सा नहीं रहा। नेक्स्ट हम बात करते हैं वृत्त की। वृत्त जो सर्कल, सर्कल में क्या है क्या नहीं है जानकारी लेना। देखिए, तीन बिंदुओं से गुजरने वाला वृत्त, उसके अलावा समान जीवाएं और उनकी केंद्र से दूरियां, आई बात समझे, जीवाओं की लंबाई समान हो, केंद्र से दूरियां, इनसे संबंधित प्रमेय प्रश्न जो भी बनते हैं। एक ही वृत्तखंड के कोण बराबर होते हैं, एक ही वृत्तखंड में जो भी कोण बनते हैं कितने ही बनो सभी के मान बराबर होते हैं, उससे संबंधित प्रमेय प्रश्न। और एक और प्रमेय है कि दो बिंदुओं को मिलाने वाला जो रेखाखंड होता है उसको अंतर्विष्ट करने वाली रेखा के एक ही और स्थित दो अन्य बिंदु पर समान कोण अंतरित करे तो चारों बिंदु जो है एक ही वृत्त में स्थित होते हैं। ये जो प्रमेय है ये भी आपके कोर्स में अब नहीं है। और इंपॉर्टेंट टॉपिक चक्रीय चतुर्भुज, चक्रीय चतुर्भुज को आप थोड़ा जरूर जानकारी ले ले, दसवीं में काम आएगा। बाकी ये टॉपिक्स अब आपके कोर्स में नहीं रहे, चक्रीय चतुर्भुज भी नाइन्थ में अब आपका शामिल नहीं रहा। अब बात करें प्रश्नावली से आधारित, तो देखिए 10.1, 10.2, 10.3, ये विद्यार्थी इतनी खास नहीं है, केवल कथन है, सत्य असत्य कुछ रिक्त स्थान है, इतनी महत्वपूर्ण नहीं है, थोड़ा बहुत देख लेना, लेकिन इतने काम की अब नहीं रही, इतनी खास नहीं है। उसके बाद चक्रीय चतुर्भुज जो मिलेगा आपको एक्सरसाइज 10.5, ठीक है, ये सभी एक्सरसाइज है प्रश्नावलियां। अब बात करते हैं 10.5 जो है प्रश्नावली चक्रीय चतुर्भुज से संबंधित अब आपके नहीं है। 10.5 में जो भी प्रश्न चक्रीय चतुर्भुज और इनसे संबंधित है सब हट गए हैं। मैं बात करूं प्रश्नों से संबंधित तो प्रश्न जो है आपके 1 से 6, क्वेश्चन 1 से 6 जो भी है वो आपके इसी टॉपिक, इन जो टॉपिक से संबंधित है तो ये आपके हट गए हैं। उसके अलावा विद्यार्थियों क्वेश्चन नंबर 8, क्वेश्चन नंबर 11 और क्वेश्चन नंबर 12, ये तीन प्रश्न भी जो है इन्हीं टॉपिक से संबंधित है, इन्हीं टॉपिक से रिलेटेड है, इसलिए आपको अब नहीं पढ़ना है, ये आपको अलविदा कह चुके हैं।
अब बात करते हैं रचनाएं। रचना यानी प्रकार, पेंसिल, चांदा, रबड़, स्केल की सहायता से जो हम बनाते हैं आकृतियां, उनके बारे में क्या जानकारी आई है देखते हैं, क्या हटा दिया गया है। एक ही किरण के प्रारंभिक बिंदु पर कोण की रचना करना, कोई रेखा खींच के हम बिंदु से कोण बनाते हैं, एक रेखा जो होती है उसके दो बिंदु होते हैं, हम कोण बनाते हैं तरह तरह के, जो कोण बनाते हैं विद्यार्थियों उससे संबंधित टॉपिक हट चुका है। उसके अलावा त्रिभुज की हम रचना करते हैं जिसमें हमें एक या तो आधार देगा या एक आधार कोण या अन्य दो भुजाओं का अंतर दिया हो, इससे संबंधित जो भी रचनाएं थी वो हट चुकी है त्रिभुज की। उसके अलावा त्रिभुज की रचना कब करना, जब इसका परिमाप और दोनों आधार कोण, आधार पे जो दो कोण बनते हैं वो दोनों दिए हैं, इस तरह की त्रिभुज की रचना भी हट चुकी है। और विद्यार्थियों में बात करूं प्रश्नावली कौन सी हटी है तो मैं आपको बता देता हूं, आपकी जो 11.2 है विद्यार्थियों यहां लिख देता हूं, प्रश्नावली जो 11.2 है उसके कुछ प्रश्नों की बात करूं जहां ये टॉपिक्स काम में आते हैं, तो प्रश्न संख्या बात करता हूं दूसरा, तीसरा और चौथा मैं लिख देता हूं, क्वेश्चन नंबर दो, क्वेश्चन नंबर तीन और क्वेश्चन नंबर चार, ये आपके हट चुके हैं, हट गए हैं। केवल और केवल अब कौन से रहे हैं, केवल क्वेश्चन नंबर एक और क्वेश्चन नंबर पांच, ये आपको पढ़ने हैं और ये आपको नहीं पढ़ने, केवल एक और केवल पांच से आपको दोस्ती करनी है। अब बात करते हैं हीरोन का सूत्र, बहुत ही महत्वपूर्ण ये भी टॉपिक है विद्यार्थियों। हीरोन का सूत्र, हीरोन का सूत्र under root S, S minus A, S minus B और एस माइनस सी, वही सूत्र आपने सही पहचाना। हीरोन के सूत्र में से जो चतुर्भुजों के हम क्षेत्रफल ज्ञात करते हैं हीरोन के सूत्र से, वो अब आपके कोर्स का हिस्सा नहीं रहे। आ गई बात समझे, जो चतुर्भुज को दो त्रिभुजों में विभाजित कर हम हीरोन के सूत्र से क्षेत्रफल ज्ञात करते थे, दोनों त्रिभुजों का फिर जोड़ के चतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात करते थे, वो टॉपिक अब आपका नहीं रहा है। और ये प्रश्न कहां नजर आएंगे, पर एक्सरसाइज 12.2 के कुछ प्रश्न, सारे मैं नहीं कहूंगा, ऐसा मत समझना पूरी 12.2 हटी है। एक्सरसाइज 12.2 के संबंधित प्रश्न, जो भी इन टॉपिक से संबंधित प्रश्न हैं वो आपके हट चुके हैं। चतुर्भुज जहां भी नजर आए हीरोन के सूत्र से क्षेत्रफल निकालना हो, वो टॉपिक आपके हट चुका है। ठीक है स्टूडेंट, देखिए वीडियो को आप लाइक जरूर करें, शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। ठीक है स्टूडेंट, ताकि आपको आने वाले वीडियो जो भी आते हैं हमारे द्वारा नए वीडियो जारी किए जाते हैं उनकी सबसे पहले सूचना आपको मिल सके।
अब बात करते हैं तेरहवें पाठ की। तेरहवें पाठ में क्या है जी, देखते हैं पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन। तो जो भी ठोस आकृतियां होती है जो स्थान घेरती है उनके बारे में हम बात करते हैं। तो स्टूडेंट्स बात करते हैं टॉपिक जो हटा है लंबवर्ती शंकु। जो शंकु होता है विद्यार्थियों, इस तरह शंकु जैसे जोकर की टोपी, आइसक्रीम का कोण, उससे संबंधित जो क्षेत्रफल और आयतन है उनके प्रश्न जो है हट गए हैं। इसी तरह जो अर्धगोला है, अर्धगोला होता है आधा गोला, कटोरे जैसा, कटोरे नुमा, उससे संबंधित क्षेत्रफल और आयतन भी हट गए हैं। और ये कौन सी प्रश्नावली में मिलेंगे गुरुजी, तो मैं आपको लिख भी देता हूं। तो केवल अब गनगना बचा है और थोड़ा बेलन बचा है, उनके प्रश्न निपटा देना। तो 13.3 आपको नहीं पढ़नी है, 13.4 भी नहीं पढ़नी है, 13.7 भी नहीं देखनी है, 13.8 नहीं देखनी है। देखिए 13.7 और 8 में इनसे टॉपिक, इनसे संबंधित जो प्रश्न है वो नहीं देखने हैं। एक दो प्रश्न ऐसे भी है जो अलग टॉपिक है, जो का कोर्स में है, वो आपको देखने हैं। ये टॉपिक आपको नहीं देखने हैं। आ गई बात समझ स्टूडेंट, ये टॉपिक आपको अब नहीं देखने हैं, ये आपके कोर्स का हिस्सा नहीं रहे। अब बात करते हैं चौदहवें पार्ट की सांख्या की, ठीक है। तो तेरहवें पार्ट में मैंने आपको बता दिया है। अब बात करते हैं सांख्या की, आंकड़ों का निरूपण, आंकड़ों को दर्शाना। तो देखिए आंकड़ों का जो संग्रह है ये टॉपिक हट गया है। समान चौड़ाई और परिवर्तित चौड़ाइयां, यानी समान चौड़ाई हो और बदल बदल के चौड़ाई हो, उनके आयत चित्र और बारंबारता बहुभुज, ये सारे टॉपिक आपके हट गए हैं। और ये आपको कहां मिलेंगे, एक तो मिलेंगे प्रश्नावली 14.1, ये आपके कोर्स का हिस्सा नहीं रही, ये अब आपको नहीं पढ़ना है। और आयत चित्र और बारंबारता बहुभुज ये दोनों जो है एक्सरसाइज 14.3 में है। 14.3 के कुछ प्रश्न जहां आयत चित्र और बारंबारता बहुभुज आपको नजर आए ऐसे शब्द, तो ऐसे शब्दों से संबंधित प्रश्न आपको नहीं पढ़ने हैं। आई बात समझ में? केवल आपके अब क्या रहा है, दंड आलेख। जो दंड आलेख है वो भी अब आपके कोर्स में है। दंड आलेख जो है उन्हें आपको पढ़ना है। दंड आलेख केवल शेष बचा है, उसे आपको पढ़ना है, बाकी ये चीजें आपको नहीं पढ़नी है। आई बात समझे? तो मैं बता देता हूं 14.1 हट गई, 14.2 पढ़नी है। और 14.3 में जो आयत चित्र और बारंबारता बहुभुज से संबंधित प्रश्न हैं उन्हें नहीं देखना है। अब बात करते हैं प्रायिकता। प्रायिकता के बारे में ये समाचार है जी, समाचार बहुत ही नेक है कि प्रायिकता पूरा अध्याय हटा दिया गया है, लेकिन विद्यार्थियों 10वीं कक्षा के लिए थोड़ा महत्वपूर्ण है, अच्छा अध्याय है, इसलिए थोड़ी बहुत यदि समय मिले तो इससे दोस्ती कर लीजिए ताकि आगे ये दोस्ती निभाएगा कक्षा 10 बोर्ड बोर्ड की क्लास में। ठीक है स्टूडेंट, तो ये भी आपको अभी तो नहीं पढ़ना है, हाल फिलहाल कोर्स से हट चुका है।
अब मैं बता देता हूं कौन से पार्ट से कितने नंबर का प्रश्न पूछा जाएगा हमारे स्टूडेंट्स को। तो स्टूडेंट देखिए, पेपर आपको बता देता हूं, एक आएगा, एक पर्चा आपको पकड़ा दिया जाएगा, सवा तीन घंटे का बोलेंगे समय है आपको, तीन घंटे पंद्रह मिनट जिसे कहते हैं। अस्सी नंबर का पेपर होगा विद्यार्थियों आपके, ठीक है। और सौ नंबर जो कुल काफी जगह सौ नंबर का पूरा ही पेपर आता है, ऐसे भी हो सकता है अस्सी का पेपर हो, बीस सत्रांक, तो कुल आप मान के चलिए सौ नंबर आपका पेपर बनेगा। अब विद्यार्थियों देखिए, पहली जो है टॉपिक की बात करें, पहला जो है आपके संख्या पद्धति की बात करते हैं। संख्या पद्धति कितने नंबर की है? आठ नंबर की है, ठीक है। पहला पार्ट बात करें जिसकी बीज गणित की बात करें, बीज गणित में केवल एक पार्ट है बहुपद। बहुपद में आप देखिए चौबीस नंबर आपको दे दिए हैं, चौबीस नंबर आपको अर्जित करने हैं। अब बात करते हैं निर्देशांक ज्यामिति, तो निर्देशांक ज्यामिति भी कितने नंबर की है? आठ नंबर से संबंधित तीसरा जो पार्ट है आपका, ठीक है। अब बात करते हैं ज्यामिति, तो इसमें दो तीन पार्ट जो रेखाएं और कोण, त्रिभुज, जो भी पार्ट है जिसमें रचनाएं, ये सभी मिलाकर विद्यार्थियों बत्तीस नंबर, देखिए बहुत ही बंपर ऑफर है, बत्तीस नंबर आपको लेकर आने हैं। और अब तो काफी कुछ हट गया है विद्यार्थियों, अब आपको देरी नहीं करनी है और तुरंत विद्यार्थियों कोर्स को आपने अपडेट हो गए हैं, किताब कॉपी लेकर आपको ध्यान से पढ़ना है। और हमारे उत्कर्ष ऐप को आज ही डाउनलोड कीजिए, कोर्स लीजिए और अच्छे से घर बैठे अध्याय कीजिए, ठीक है स्टूडेंट। अब बात करते हैं क्षेत्र मिति, परिमाप, क्षेत्रफल, आयतन, उनसे संबंधित जो भी पार्ट है अट्ठारह नंबर के, कितने नंबर के? अट्ठारह नंबर के। अब बात करते हैं सांख्यिकी एवं प्रायिकता। सांख्यिकी और प्रायिकता में बात करें तो विद्यार्थियों 10 नंबर सांख्यिकी और प्रायिकता की 10 नंबर है। और कुल नंबर विद्यार्थियों बात करें, कुल नंबर की बात करें हमें कितने लेकर आने हैं? 100। सही सुना आपने, हमें कितने लेकर आने हैं? 100, और हम लाएंगे भी, क्योंकि तीन पार्ट तो पूरे ही खत्म हो गए, अशेष बचे हैं उनको हम अच्छे से निपटा लेंगे, अच्छे से हम कर लेंगे। तो मैं सभी विद्यार्थियों से यही आशा करूंगा कि इस जो अपडेटेड पाठ्यक्रम के साथ, अपडेटेड, अपडेटेड जो पाठ्यक्रम है उसके साथ आप भी अपडेट हो जाइए, तुरंत तैयार हो जाइए विद्यार्थियों, क्योंकि जितना कठिन, जितना कठिन आपका संघर्ष होगा, जीत उतनी ही शानदार होगी विद्यार्थियों। इस मंत्र के साथ आपको जो है लक्ष्य की ओर बढ़ना है, ठीक है स्टूडेंट। अब आपके कोर्स में क्या रहा थोड़ा उसके भी शॉर्ट में डिटेल बता देता हूं कि पढ़ना क्या क्या है गुरुजी वो बताओ। हट गया हमने समझ लिया, पर हमें क्या पढ़ना है तो कॉपी किताब में जो है इंडेक्स में टिक लगा देना, ये ये टॉपिक पढ़ने हैं। पहले पार्ट में अपरिमेय संख्या, वास्तविक संख्या, वास्तविक संख्याओं के परिमेय संख्याओं के दशमलव प्रसार, शांत अशांत, वास्तविक संख्याओं पर संक्रियाएं, जोड़ घटाव गुणा भाग, और उनके लिए घातांक नियम, तो ये आपको पढ़ने हैं, अच्छे से समझने हैं। बीज गणित में विद्यार्थियों जिसे हम बहुपद कहते हैं और दसवीं के लिए भी महत्वपूर्ण पार्ट है।
उसमें एक चर वाले बहुपद, बहुपदों के शून्यक, उनके गुणनखंड करना और कुछ बीज सर्वसमिकाएं, तीन तो हट गई और ये कुछ शेष है, इन्हें आप अच्छे से समझ लेना, इनके प्रश्न पढ़ लेना और बहुपदों के गुणनखंड में प्रयोग, ठीक है, गुणनखंड का प्रयोग कहाँ आते हैं उनसे संबंधित दो प्रश्न हैं, जरूर आप पढ़ना 2.5 में। अगला है दो चरों वाले रेखिक समीकरण। अब ग्राफ तो रहे नहीं विद्यार्थियों, तो रेखिक समीकरण क्या होता है, रेखिक समीकरण को हल कैसे करते हैं, x और y अक्ष के समांतर रेखाएं जो होती है, x अक्ष और y अक्ष के समांतर रेखाओं के समीकरण। उसके अलावा निर्देशांक ज्यामिति में कार्तीय पद्धति से दोस्ती कर लीजिएगा और ये कुछ बिंदु के निर्देशांक दे रखे हो, बिंदु को कैसे ग्राफ में दर्शाते हैं ये थोड़ा जान लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट है ज्यामिति रेखाएं और कोण, उसमें हम बात करते हैं कुछ महत्वपूर्ण परिभाषाएं होती है, जैसे प्रतिच्छेदी रेखाएं, अप्रतिच्छेदी रेखाएं, कोणों के जोड़े, समांतर तिर्यक और त्रिभुज कोणों, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण शब्दावलियां और परिभाषाएं और कुछ महत्वपूर्ण प्रमेय से आपको परिचित होना है। अब बात करते हैं त्रिभुज, ये पार्ट बहुत ही महत्वपूर्ण है और इसमें से जो टॉपिक हटे वो भी आपके 10वीं कक्षा के लिए महत्वपूर्ण थे, उनकी जानकारी भी थोड़ी ले लीजिएगा। अब ये टॉपिक बहुत ही महत्वपूर्ण है, सर्वांग समता, सर्वांगतम समता के कुछ नियम होते हैं, भुजा कोण भुजा जिसे हम एस ए एस भी कहते हैं, उसके अलावा भुजा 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 side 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 triple S नियम, और त्रिभुज के कुछ गुण होते हैं उनकी जानकारी। चतुर्भुज में बात करते हैं, चतुर्भुज का कोण योग गुणधर्म जो होता है उसके बारे में, चतुर्भुज क्या क्या होते हैं प्रकार जानने, समलंब समांतर सम चतुर्भुज पतंग जो भी है, और समांतर चतुर्भुज के गुण, और ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है समांतर चतुर्भुज की विशेषताएं। अब वृत्त के बारे में यह भी महत्वपूर्ण पाठ है, वृत्त से संबंधित जो भी शब्दावलियां होती है, जीवा, त्रिज्या, वृत्तखंड, लघु वृत्तखंड, चाप, इनके बारे में थोड़ा जान लेना। केंद्र से ये कुछ प्रमेय है, ये भी आप जान लेना। केंद्र से किसी जीवा पर लंब डालना वगैरह, चाप किसी पर कोण बनाता है वृत्त के परिधि पर, वो सब भी आप जान लेना। चाप केंद्र पर क्या कोण बनाता है और वृत्त के शेष भाग से किसी बिंदु पर कोण बनाता है उसका क्या होता है, दुगुना, केंद्र पर दुगुना कोण बनता है। ये प्रमेय कुछ जान लीजिएगा आप जरूर विद्यार्थियों। और रचनाएं में बात करें, मैंने आपको बता दिया है किसी कोण, कोई भी कोण दिया है 60 70, उसका समद्विभाजक आधा कैसे करते हैं ये भी जान लेना विद्यार्थियों। और रेखाखंड के लंब समद्विभाजक, कोई रेखाखंड है उसको दो हिस्सों में कैसे तोड़ा जाता है वो भी पढ़ना है आपको। और त्रिभुज की रचना करना, जिसमें कुछ शर्तें ये दे रखी है, इन शर्तों के साथ त्रिभुज की कैसे रचना की जाती है ये भी अवश्य जान लीजिएगा, ठीक है।
नेक्स्ट बात करते हैं पंद्रहवें पार्ट में हीरोन का सूत्र। हीरोन के सूत्र में आपको त्रिभुज का क्षेत्रफल, केवल त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करना है, जिससे हम तीन नाम दे देते हैं भुजाओं को एबीसी। हीरोन के सूत्र से कैसे त्रिभुज का क्षेत्रफल, कितना स्थान घेरता है, कैसे जानकारी प्राप्त करते हैं, केवल वो पढ़ना है। चतुर्भुज से कैसे करते हैं वो नहीं पढ़ना है। नेक्स्ट है पृष्ठीय क्षेत्रफल, गनाब गन, उनके बारे में जानना और बेलन भी थोड़ा देख लेना क्योंकि उसके बारे में स्पष्ट भी नहीं आया है, बेलन आपको पढ़ना ही होगा। अगला है सांख्यिकी और प्रायिकता। देखिए प्रायिकता तो है नहीं, आंकड़ों का प्रस्तुतिकरण और दंड आलेख, जिसे हम बार आलेख बार ग्राफ भी कहते हैं, ये जरूर जान लीजिएगा। तो स्टूडेंट मैं आपको अभी इतना ही आपको समराइज करूंगा कि क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना, सभी आपको मैंने डिटेल में जानकारी दी। जो हट गया उसके बारे में भी बताया, जो नहीं हटा उसके बारे में भी बताया, और जो हट गया उसमें से महत्वपूर्ण क्या है उसके बारे में भी एक ही वीडियो में जानकारी दी। तो मेरे विद्यार्थियों, मैं आपसे यही आशा करूंगा आपको ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा। तो हमारे वीडियो को जरूर लाइक करें, हमारे चैनल को utkarsh online school को जरूर सब्सक्राइब करें तथा वीडियो को ज्यादा से ज्यादा फैलाएं ताकि सभी साथी विद्यार्थियों को, दूर दराज गांव में बैठे हमारे प्यारे विद्यार्थियों को ये संदेश पहुंच सके कि क्या-क्या हट गया है, क्या-क्या पढ़ना है विद्यार्थियों। और उत्कर्ष ऐप को जरूर डाउनलोड करें, वहां पे कक्षाएं प्रारंभ हो चुकी है विद्यार्थियों। धन्यवाद।